आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार इस वरवनी को सुबे में पहले चरण के लिए मतदान होने वाला है इस चुनावी महौल में हम बात करेंगे आज आगरा जिले के बारे में क्या खुछ है चुनावी महौल देखिए इस खास रिपोर्ट में 2022 का चुनावी रंट तयार आगरा के दिल में क्या है आगरा की सीटों पर कौन मारेगा बाजी कितना उमीदों पर खरे उत्रे विधायक आगरा की सीटों पर सब की निगा आगरा की सभी नौफ सीटों पर भाजपा का है कबजा किसकी सरसजेगा 2022 का ताज उत्तरप्रदेश के आगरा जिले में 9 विधान सभाद सीटे आती है दलितों की संख्या इस शेतर में आधिक होने की वज़े से इसे दलितों की राजधानी भी कहा ज़ाता है आगरा जिले में 6 तहसीले है इनमें एतमादपुर, आगरा, किरॉली, खेरागर, फतिहाबाद और बाह शामिल है यहाँ दो लोग सभा निर्वाचन छेतर है इनमें फतेपुर सीक्री और आगरा शामिल है साल 2017 के विधान सबच्चुनाओ में पहली बार आगरा की सभी नौसीटों पर बीजेपी ने जंडा फेहराया था फतेपुर सीक्री, खेरागर, फतेहबाद, बाह आगरा उत्तर, आगरा ग्रामीड, आगरा साउथ, एतमादपुर और आगरा च्छाबनी में 2017 के विधान सबच्चुनाओ में बीजेपी ने प्रचेंड जीत दर्ज की थी आजादी के बाद पहली बार किसी पार्टी ने आगरा में विधान सबच्चुनाओ में इतनी बड़ी जीत दर्ज की थी दालितों की राजधानी माने जाने वाले आगरा में बीजेपी नियातिहासिक जीत हासिल की थी यहाँ पहली बार नौसीटों को बीजेपी ने बड़े अंतर से कबजा किया था जीत का अंतर भीज़ दपरदस्त रहा सबसे कम अंतर से बाहविधान सभा सीट से रानी पक्षॉलिका सिंग की 23,144 बोर्ट से जीत हुई थी बहीं आगरा उत्तर से जगन प्रसाद गर्ग सबसिल जादा 86,000 बोर्टों के अंतर से विज़ाई हुए थे बसपा आट सीटों पर दूसरे स्थान पर रही सिर्फ एक ही सीट पर सपा ने दूसरा स्थान पाया था वहीं दो हजार पारा के विधान सभाज़ चुनाओ में बीजेपी के सिर्फ दो विधायक बन सके थे ज़गकी बसपा के छे विधायक थे 2007 के चुनाव के बात करें तो चुनाव के दौरान बसपा के इस्तिती सबसे अच्छी रही थी उस वक्त बसपा के साथ और भाजपा के दो विधायक थे तो वहीं 2017 के विधान सभथ चुनावों में सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए भाज़पा ने आगरा की सारी नौ विधान सभथ सीटों को अपने कबजे में लेकर प्रचंड जीत को हासल किया था 2017 के विधान सभथ चुनावों में बीजेबी के विजई प्रत्याशी बाह विधान सभथ से रारी पक्षालिका सिण ने जीत हासल की बसपा के मदू सूधन शर्मा को दी शिकस्त आगरा च्छावनी विधान सभथ से डौक्टर गिर्राज सिंग धर्मेश ने जीत की दर्ज बसपा के गुटियारीलाल दोवेश को दी शिकस्त आगरा नौर्थ विधान सभा से जगन प्रसाद गर्ग ने दर्ज कीजी बसपा के ज्यानिंद्र गौतम को दीशिकत आगरा ग्रामीड विधान सभा से हेमलता देवाकर ने दर्ज कीजी बसपा के काली चर्ण सुमन को दीशिकत आगरा साउत विधान सभा से योगें रुपा ध्याई ने दर्ज कीजी बसपा से जुल्फिकार भुटो को दीशिकस्त पतैपुर सीकरी विधान सभा से चौदरी उधैभान सिंग ने दर्ज कीजी बसपा के सूरजपाल सिंग को दीशिकस्त खेरागण विधान सभा से महेश कुमार गोयल ने दर्ज की जी बसुपा से भगवान सिंग कुषवाह को दीशिकत पतिहाबाद विधान सभा से जीतेंद्र वर्मा ने दर्ज की जी सपा से राजुइंद्र सिंग को दीशिकत आगरा की नौ विधान सभा सीटों की जन संख्या कुल मतदाताओं की संख्या 34,61,573 पुरुष मतदाताओं की संख्या 18,80,455 महिला मतदाताओं की संख्या 15,80,130 आगरा की चापनी विधान सभा सीट पर साल 1967-1985 तक कॉंग्रेस पार्टी का कबजा रहा है 1989 के विधान सभा चुनाओं में इस सीट पर बीजेपी ने अपना खाता खोला जिसके बाद बीजेपी की जीत का सिलसिला 1996 तक ज़्यारी रहा वही साल 2002 के चुनाओं में बसपा ने आगरा चापनी सीट पर अपनी उपस्तिती दर्च करवाई और बसपा की जीत का सिलसिला 2007 और 2012 के चुनाओं में भी इसी प्रकार से ज़्यारी रहा वही साल 2017 में भाजपा ने 15 साल बाद वापसी करते हुए बीजेपी प्रचेंड जीत हासिल कर उन्होंने वहाँ पर अपना कमल खिलाया वही हमारे संबद्दाता अमित शर्मा ने 56 विधान सभा से राजनीतिक दलों की चिनावी कते विधियों पर प्रकाश डाला अगारी विधान सभा को देखते हुए समीरा अधने पार्टीयों ने अपने प्रित्द Doli पार्टीयों के लिए प्रित्ति अब गातार वहांימगर के इस लेए चंता बीच बीच जा रहा है और जो आचार सहिता का जो नियम है जो नियम वाली उन्होंने जारी किये उसके अंसारी वो यहां पर लगाता जंता के बीच जाकर अपने लिए बोटों की मांग कर रहे हैं अब देखने वाली बात होगी जिस तरीके से लगातार जो राइडेदी दलों की जो पित्यासी हैं लगातार अपने जंता के बीच में मतों को अपने लिए जो मतों को मांगने के लिए जा रहे हैं अपने जीत के लिए जो दावे कर रहे हैं अब देखने लिए बात होगी आगामी 10 मार्च को रिजर्ट जो सामने आता है उससे पता लगता है किस पित्यासी को यहां असकी ज चुनावी गठ जोड में लगे हैं इस बार आगरा की विधानसवा सीटों पर 2022 के रड में कौन बाजी मारेगा ये तो वक्त ही बताएगा फिलाल यहां पर भाजपा का कबजा है और भाजपा 2022 में फिर से रड फते करने के लिए जीतोड मेहनत कर रही है तो वहीं दूसरी ओर सभा और कॉंग्रेज भी सत्ता की कुर्सी पर काविस होने के लिए लगतार चुनावी बिसाते बिच्छाने में जोटे हुए है गूंब रहे हैं और अपना परचार परचार कर रहे है अब देखने वाली बात है कि किस तरह सभी रजनेतिक दलों के जो प्रत्यासी हैं, जो चुनाब मैदान में उतर चुके हैं, वो जो चुनाब आयोग का जो नियम है, उसका पूरी तरह पालंग करते हुए, किस तरह अपनी जीत हासिल कर पाते हैं, आगरा से ममता भरदौच प अब देख रहे हैं, प्राइम टीवी सच साहस सरोकार